हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में SSC GD के लिए। भाई वीडियो बहुत खास होने वाला है क्योंकि वीडियो में चर्चा होगा सैलरी का। आपको पता ही होगा सैलरी बहुत मायने रखता है, हम लोग तैयारी कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, ठीक है। देश सेवा तो है, बशर्ते एक सैलरी बहुत बड़ा चीज़ है, ठीक है। तो इस वीडियो में आज हम CRPF का सैलरी के बारे में बात करेंगे। ट्रेनिंग के दौरान कितना सैलरी मिला है आपको बताएंगे, खास करके उन लड़कों के लिए मोटिवेशन होगा जो लड़के तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, और जो करना चाहते हैं। भाई फर्स्ट सैलरी के बात बताने की ज़रूरत नहीं है, फर्स्ट सैलरी मन में क्या फीलिंग लाती है और क्या खुशी लाती है ये आपसे बढ़िया कोई नहीं जान सकता है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग कितना सैलरी मिला है, ठीक है। तो भैया ये रहा आपका सैलरी स्लिप, मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ और आप यहाँ देखिएगा नवंबर का सैलरी है। इस महीने नवंबर में ही वीडियो बना रहा हूँ और नवंबर का ही सैलरी है। ये सैलरी सबके लिए है, जिसका भी पे लेवल थ्री होता है वो सबके लिए सैलरी यही लगभग होता है। आप ऊपर देख सकते हैं सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स मतलब CRPF का सैलरी ये है। आपको मैं बता दूं कैंडिडेट का डिटेल्स है जो हाइड करना जरूरी है, जो मैंने हाइड कर दिया है, बाकी हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। हाँ भाई, तो अब देखना स्टार्ट करते हैं हम लोग। देखिए आपको पता होगा ना कि आपका बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया है, आप सब लोगों को पता होगा, ठीक है। लेवल थ्री का बेसिक पे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया है जो आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे और क्या क्या यहाँ पे मिला है। आप देखिए राशन मनी, राशन मनी अड़तीस सौ सैंतीस रुपया दिया गया है, ठीक है। और आप देखिए यहाँ पे है डियरनेस अलाउंस, डियरनेस अलाउंस आपको निन्यानवे सौ बेरासी रुपया दिया गया है, ठीक है। देखिए रिस्क अलाउंस जो होता है वो ना ट्रेनिंग के समय नहीं मिलता है, और H R A home rent allowance ये भी ट्रेनिंग के समय नहीं मिलता है। ये आपको जब ट्रेनिंग कर लीजिएगा जाइएगा तो आपका सीधे सैलरी में समझिए कि लगभग दस हज़ार इंक्रीज हो जाएगा। अभी जितना है ना दस हज़ार आठ हज़ार आपका इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, आराम से। तो ये अभी ट्रेनिंग के समय दो चीज़ नहीं मिलता है, ठीक है। बाकी आपने देख लिया, बेसिक पे देख लिया, डियरनेस अलाउंस देख लिया आपने। उसके बाद हम देखते हैं क्या मिला। डीए मिला है, डीए आठ सौ अड़सठ रुपया है, ठीक है। अब आप देख लीजिए इसके बाद हेयर कटिंग, शूज, मतलब शॉप, टॉयलेट अलाउंस जो भी पैंतालीस पैंतालीस है। टोटल मैं ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं करूंगा, आप देख लीजिए टोटल आपको यहाँ पे छत्तीस हज़ार चार सौ सतहत्तर रुपया मिला है भाई, आपका यही सैलरी है, ठीक है। लेकिन कुछ कटता भी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। छत्तीस हज़ार चार सौ सतहत्तर रुपया ये सैलरी का मेन आपको मिलता है। लेकिन क्या होता है ना कि गवर्नमेंट का कुछ डिडक्शन होता है, ठीक है, प्रीमियम होता है, आपको पैसा मिल जाएगा बाद में। ये जो बत्तीस सौ पचासी रुपया कटा ये आपको बाद में मिल जाता है, गवर्नमेंट का डिडक्शन कुछ होता है जिसका प्रीमियम होता है। आप एक जगह जब पैसा जमा हो जाए तब निकाल भी सकते हैं, ठीक है। तो बत्तीस सौ पचासी रुपया कटता है। तो फाइनली इन हैंड आपको कितना सैलरी मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ।
देखिए ये रहा, ये रहा आपका फाइनली इन हैंड सैलरी, मतलब आपको बत्तीस हज़ार पाँच सौ बयालीस रुपया इन हैंड सैलरी मिलेगा। आपको एक और मैं बात बता देता हूँ कि ये जो सैलरी है ये नवंबर महीना का है। आपको पता होगा सीआरपीएफ वाले को एक और महीना का सैलरी मिल गया है, उनका पहला महीना में बयालीस हज़ार रुपया आया था, किन्हीं किन्हीं का इकतालीस, किन्हीं का बयालीस, किन्हीं का चौवालीस, इस तरह से आया था। तो दस हज़ार कुछ ड्रेस का उनका मिला था, मैंने ड्रेस वगैरह का साल में एक ही बार दस हज़ार मिलता है, वो चीज़ उनको मिला था। लेकिन फाइनली जो हरदम माने पूरे महीना जो सैलरी मिलने वाला है वो इनका यही रहने वाला है, इनका बत्तीस हज़ार पाँच सौ बयालीस रहने वाला है। बाकी आपको ये स्लिप चाहिए तो मैं Teligram Group में डाल दूंगा, ठीक है भाई। फर्स्ट सैलरी है, आप लोग भी मन लगा के पढ़िए और जल्दी जॉब लीजिए। और फर्स्ट सैलरी का क्या क्या करिएगा वो भी थोड़ा कमेंट में लिखिए। अच्छा ठीक है, एक चीज़ करते हैं ना, फर्स्ट सैलरी का सबसे मतलब सबसे अच्छा यूज आप मतलब कहाँ करना चाहते हैं, माने फर्स्ट सैलरी आएगा तो आपके मन में क्या विचार है, उसको कहाँ खर्च कीजिएगा, थोड़ा इस कमेंट में इस चीज़ को लिखिएगा, ठीक है। तो ये वीडियो में इतना ही, बाकी इसको मैं Teligram Group में डाल दूंगा। Teligram Group आपको पता होगा एस एस सी डी का ग्रुप है, उसी में डाल दूंगा, ठीक है। तो वीडियो में इतना ही भाई, धन्यवाद।